Are you are you kidding me? That was a clean clean loss.
तो अगर ये सेम चीज़ रोमन के साथ में है तो भाई ये बहुत बड़ा मैसअप है बिकॉज लेसनर के साथ भी सेम हुआ।
भाई आई होप कि भाई सोनी लिव में से कोई बंदा ये वीडियो देख रहा है। हेटफुल साउंड नहीं करना चाहता बट डेफिनेटली बहुत चीप हरकत लगती है मुझे ये।
फोर शैडोइंग है, मुझे लगता है कि रोमन का भी ये हाल होगा। इससे अच्छा है कि रोमन हॉलीवुड निकल जाए, इससे अच्छा है कि रोमन हॉलीवुड निकल जाए। तो ये था भाई trailer tag team talk down के एपिसोड फोर का, जो कि जस्ट आउट हो चुका है भाई। एक गर्मा गर्म एपिसोड है, हमने CROWN JEWEL कवर करा है, Roman Reigns के बारे में बहुत बातें करी है, गोल्डबर्ग के रिटायरमेंट के बारे में बातचीत करी है, साथ में जॉन सीना के भी बारे में काफ़ी कुछ डिस्कस किया है, और भी कई सारी चीज़ें हैं भाई। आपको जिस तरीके से सोर्स देखने में दिक्कत होती है सोनी के प्लेटफॉर्म्स पे, उसको भी हमने कवर करा है। तो बहुत मसाला है, बहुत कुछ है, जाके चेकआउट करना। कैसे देखोगे, डिस्क्रिप्शन में है भाई टॉप पे लिंक, नहीं तो ऊपर आई बटन में भी आपको लिंक मिल जाएगी, कॉमेंट सेक्शन में भी लिंक मिल जाएगी भाई। सर्च कर लो टैग टीम TALKDOWN, आपको वहां पे भी एपिसोड मिल जाएगा चैनल पे, जाओ देखो, एंजॉय करो, बहुत मसाला है, लेकिन इस वीडियो के बाद देखना। शुरू करते हैं भाई अपनी बात को हम लोग सबसे पहले गुंथर से। गुंथर का भाई अगला चैलेंजर कौन होने वाला है, कौन फेस करेगा गुंथर को नेक्स्ट? हमें मालूम है भाई कि WWE ने अनाउंस कर दिया है एक फेटल फोर वे मैच, जो कि नंबर वन कंटेंडरशिप मैच होगा मंडे नाइट रॉ में, एंड ये गुंथर के नेक्स्ट चैलेंजर को डिटरमाइन करने के लिए होगा, यानी कि कौन आगे जाके चैलेंज करेगा भाई गुंथर को वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप के लिए। मैच के अंदर है Seth Rollins, Damian Priest, Dirty Dom and Sheamus. क्या है अपडेट मैं आपको बता देता हूं। On the latest episode of Wrestling Observer Radio, Dave Meltzer dropped a major hint about the match result. कहते हैं according to Meltzer, sources indicate that Damian Priest is expected to come out on top. कहते हैं I was told that Priest will most likely face Gunther at the Saturday night main event. So Dave Meltzer का कहना है भाई कि डैमियन प्रीस्ट आपको इस मंडे नाइट रॉ में होने वाले मैच में विक्ट्री हासिल करते हुए दिखेंगे, एंड इसके बाद ही आगे जाके फेस करेंगे गुंथर को। कहाँ? तो भाई सैटरडे नाइट्स मेन इवेंट में। यहाँ पे इन्होंने सर्वाइवर सीरीज का नाम नहीं लिया, हमने सुना है भाई, हमें मालूम है कि सर्वाइवर सीरीज में शायद सीएम पंक फेस करने वाले हैं गुंथर को, शायद वो चैलेंज करने वाले हैं। लेकिन ये चीज़ सेंस कैसे बनाएगी भाई, CROWN JEWEL के तुरंत बाद आप एक कंटेंडर निकाल लोगे, कंटेंडर निकालने के बाद आप उसको एक महीने वेट कराओगे, उसके बाद सैटरडे नाइट्स मेन इवेंट में कंपीट कराओगे, एंड अगर भाई आप वो मैच लॉक कर दोगे तो इसका मतलब ये है ना कि सीएम पंक गुंथर का मैच ऑलरेडी स्पॉइल हो गया कि सीएम पंक हारेंगे। क्या सोचते हो भाई आप इसके बारे में, कमेंट करके बताना। फिलहाल इनका ये कहना है, इनका कहना है, इसका मतलब ये नहीं भाई कि लॉक हो गया सब कुछ, देखना है क्या होता है क्या नहीं। फिलहाल ये कहते हैं कि डैमियन प्रीस्ट जीतेंगे, वो चैलेंज करेंगे गुंथर को वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए at Saturday nights main event. आप क्या देखना चाहते हो कमेंट करके बताना, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है ये, बट let's see भाई, समय के साथ सब कुछ हमें पता चल जाएगा। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि गोल्डबर्ग एंड गुंथर को लेके। तो भाई इनका भी मैच काफी डिस्कशन में होगा, कब वो एग्जैक्ट नहीं पता है और ना ही WWE को पता है, हमें तो नहीं पता, वो अलग बात है, WWE को भी नहीं पता है, ऐसा कुछ कहना है Dave मेल्टजर का। मैं आपको अपडेट दिखा देता हूँ, आप देख सकते हो यहाँ पे कहना है यहाँ पे मेल्टजर का कि WWE ने भाई अभी तक इस मैच को लॉक नहीं करा है, बिकॉज WWE वालों को लगता है कि गोल्डबर्ग को शायद ट्रेनिंग वगैरह की नीड है। While speaking on Wrestling Observer Radio, Dave Meltzer talked about this status for Goldberg and Gunther's matches. Meltzer noted, sorry हाँ, that the match is definitely going to happen but it may not happen that soon as the belief is that Goldberg will need time to get ready for the bout. कहना यहाँ पे बताना है मेल्टजर का रेसलिंग ऑब्जर्वर रेडियो में कि इनका मैच तो होगा, डेफिनेटली होगा गोल्डबर्ग गुंथर का, लेकिन ये अभी नहीं होगा, इसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा। गोल्डबर्ग जो है भाई अपना मैच रसल करेंगे गुंथर के अगेंस्ट तब जब वो रेडी हो जाएंगे, बिकॉज अभी उनको इस मैच के लिए प्रिपेयर करना होगा। एंड गुंथर भाई ऐसे भी कोई टैलेंट नहीं है कि कोई भी आके भिड़ ले, टाइम लगेगा भाई थोड़ा प्रिपेयर करने के लिए गुंथर के लिए। तो ऐसे में चांसेस ज़्यादा है कि डब्ल्यू डब्ल्यू इसको भाई इस मैच को अगले साल ही कराएगी। एंड इस साल तो काफ़ी पैक्ड दिख रहा है गुंथर का शेड्यूल, वैसे भी तो लगता नहीं है कि इस साल गोल्डबर्ग से मैच होगा। लेकिन मेरा क्वेश्चन एक और ये भी है कि अगर डब्ल्यू डब्ल्यू इस वाले मैच को अगले साल कराना चाहती है एंड अगर ये रिटायरमेंट मैच नहीं है तो देन डब्ल्यू डब्ल्यू गोल्डबर्ग का रिटायरमेंट मैच किसके अगेंस्ट कराएगी? बिकॉज एक क्वेश्चन ये भी है मेरे दिमाग में भाई कि क्या एक ही मैच होगा अगले साल गोल्डबर्ग का या फिर दो तीन मैचेस होंगे जिसमें से कि एक आखिरी वाला जो होगा वो रिटायरमेंट मैच होगा। ये क्वेश्चन है मेरा, आपको क्या लगता है भाई डब्ल्यू डब्ल्यू क्या कर सकती है, क्या करना चाहिए? ये ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन है, कॉमेंट करके बताना भाई इसका आंसर आपके अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए। फिलहाल ये कुछ अपडेट है गोल्डबर्ग एंड गुंथर को लेकर। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि सर्वाइवर सीरीज वॉर गेम्स को लेकर। वैसे तो भाई हमें आइडिया है इस चीज़ का, लेकिन फिर भी अभी अपडेट आई निकल के सामने रेसलिंग ऑब्जर्वर रेडियो में, तो मैं एक बार आपको कंफर्मेशन दे देता हूँ। Survivor Series War Games 2024 is gearing up to be a can't miss event as WWE prepares to bring the action to Vancouver Rogers Arena on November 30. But if you are expecting the usual 5 on 5 War Games clash, think again. According to Dave Meltzer on Wrestling Observer Radio, WWE is shaking things up this year by planning a 4 on 4 showdown instead. कहना है मेल्टजर का रेसलिंग ऑब्जर्वर रेडियो में कि अगर आप भाई एक्सपेक्ट कर रहे हो 5 on 5 Survivor Series War Games match, अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि Roman Reigns, Jey Uso, Jimmy Uso, Sami Zayn को कोई पांचवा मेंबर भी ज्वाइन करेगा, तो आप थोड़े गलत सोच रहे हो, बिकॉज इस साल भाई डब्ल्यू डब्ल्यू ना चेंज करने वाली चीज़ों को, एंड इस बार आपको फोर ऑन फोर मैच देखने को मिलेगा। एंड शायद इसके बाद से हर साल आगे आने वाले हर साल डब्ल्यू डब्ल्यू फोर ऑन फोर के कॉन्सेप्ट में जा सकती है। फाइव ऑन फाइव चाहते तो भाई ये इसको भी कर देते हैं, लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू शायद ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करना चाहती है, शायद न्यू मेंबर्स ओजी ब्लड लाइन में नहीं ऐड करना चाहती है, इसलिए फोर ऑन फोर के साथ में ही जा रहे हैं, फाइव ऑन फाइव नहीं कराएंगे। ये है भाई कुछ सर्वाइवर सीरीज वॉर गेम्स को लेके फाइनल अपडेट कि फाइव ऑन फाइव नहीं होके फोर ऑन फोर शोडाउन आपको देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि ब्लड लाइन के क्राउन ज्वेल मैच को लेकर। इनका जो क्राउन ज्वेल में मैच हुआ भाई, इससे काफी सारे लोग अपसेट हैं। इनफैक्ट भाई मैं अपने चैनल पे भी कमेंट्स देख रहा था, काफी सारे लोग, मतलब बहुत सारे लोग, मेजोरिटी में लोग इस मैच से खुश नहीं थे, ना ही इसकी एंडिंग से। अब ऐसे में भाई मेल्टजर क्या कहते हैं इस मैच के बारे में, काफी लॉजिकल चीज कहते हैं, मैं आपको बताता हूँ, सेंसेबल लग रही है मुझे इनकी बातें आज तो। कहते हैं कि ये वाला मैच भाई डब्ल्यू डब्ल्यू ने जो बुक करा, ये लाइव इवेंट की तरह बुक कर दिया। जेकब फाटू को छोड़ के जितने भी टैलेंट्स थे भाई वो इस तरीके से दिख रहे थे कि लाइव इवेंट में कंपीट कर रहे हैं। कहते हैं I thought this match was pretty underwhelming except I thought Jacob Fatu at the end of the match was great. The Usos did not do anything special. Roman Reigns was in for a little while and did some of his trademark moves. He did nothing wrong, but it was essentially like a house show match except for, from Jacob Fatu, who was working like it was a pay-per-view match.
इनका कहना है कि जेकब फाटू को छोड़ दो तो भाई जितने भी टैलेंट्स थे भाई इस मैच के अंदर वो सारे के सारे ऐसे कंपीट कर रहे थे, ऐसा लग रहा था भाई किसी हाउस शो में कंपीट कर रहे हैं। Roman Reigns आते हैं भाई, कुछ अपने मूव्स लगाते हैं, उसके बाद चले जाते हैं। ऊसो जो है भाई उन्होंने कुछ भी स्पेशल नहीं करा, जैसे वो रियूनियन वाली चीज़ थी, कुछ भी स्पेशल नहीं हुआ। So according to Meltzer WWE ने इसको बुक ही सही से नहीं करा एंड ये मैच सही हो गया कि किक ऑफ में हो गया, मेन इवेंट में तो भाई ये काफ़ी रद्दे दिखता, ऐसा कुछ मानना है मेल्टजर का। कुछ कुछ मैं अग्री करूंगा, इससे डिसअग्री नहीं करूंगा। आप क्या सोचते हो भाई कमेंट करके बताना। आगे बढ़ते हैं गाइस, हम लोग बात करते हैं अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में, जो कि भाई अपने related women's tag team championship match से। ये जो टैग टीम चैंपियनशिप मैच आपको देखने को मिला CROWN JEWEL में बियांका बेलेयर एंड जेड कारगिल वाला, ये ओरिजिनली प्लान्ड नहीं था भाई इस वाले इवेंट के लिए। WWE इस वाले मैच की जगह करने वाली थी रकील रॉड्रिगेज एंड रिया रिप्ली का मैच। इसको लेकर अपडेट है, आप देख लो। Dave Meltzer discuss the situation on the latest installment of Wrestling Observer Radio, saying this match यानी कि women's tag tag team title वाला match, sorry, I did not expect a title change and I don't think anyone else did because it was thrown together at the last minute. This match was the replacement for the originally scheduled Rhea Ripley versus Raquel Rodriguez match. इनका कहना है कि भाई इस मैच में टाइटल चेंज हम क्यों ही एक्सपेक्ट करते हैं, बिकॉज ये ओरिजिनली प्लान ही नहीं था मैच। इसके जगह तो भाई हमें रिया रिप्ली एंड रकील रॉड्रिगेज का सिंगल्स मैच देखने को मिलता, लेकिन क्योंकि रिया रिप्ली एक्चुअली में इंजर्ड हो गई तो इस कारण उनको ऑफ लेना पड़ा है एंड पता नहीं वो कब वापस आएंगी। तो उस मैच की जगह भाई WWE ने इस वाले मैच को डाला एंड ये वाला मैच आपको देखने को मिला। तो भाई ये लास्ट मोमेंट पे डाला ही गया था, ये ओरिजिनल प्लान ही नहीं था, तो टाइटल तो भाई यहाँ पे कहाँ ही चेंज होती, इसलिए Jade Cargill and Bianca Belair match के अंदर अपनी टैग टाइटल्स को रिटेन करते हुए देखी है। मुझे नहीं पता भाई ये लोग कब तक इन दोनों को एक साथ में रखेंगे, इनकी फ्यूड कब चालू होगी, क्या रेसलमेनिया 41 में ये दोनों एक दूसरे को फेस करने वाली हैं जेड कारगिल एंड बियांका बेलेयर, वो देखना होगा। फिलहाल तो भाई इनके लिए प्लान्स नहीं थे CROWN JEWEL में, जो कि मेरे लिए एक शॉकिंग चीज़ है भाई कि आखिर बियांका कैसे नहीं है मैच कार्ड के अंदर, रिजर्वेशन है उनका, तो वो कैसे नहीं है, वो डाउट वाली चीज़ है, लेकिन ओरिजिनली प्लान्ड नहीं थी, ऐसा कुछ कहना है मेल्टजर का। फिलहाल गाइज इस वीडियो के लिए बस यही सारी अपडेट्स थी, आई मीन बहुत सारी अपडेट्स थी। इससे पहले आज जो दो वीडियोस आई आपने नहीं चेक करी, मिस कर दोगे भाई बहुत कुछ, जाके चेक करो फटाफट से क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स है। इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक करें भाई, शेयर करें एंड सब्सक्राइब कर ले चैनल को। हम लोग बस 79,000 के क्लोज पहुंच चुके हैं, यूं टच कर लेंगे, जितना भी नहीं सब्सक्राइब किए वो लोग भाई देखने वीडियो को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो मिलेगा मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thanks for watching.